देखो भाई, ये जो प्रॉब्लम है ना हमारा ये फ़ोन के साथ हो चुका है, हो सकता है आपके साथ भी हुआ होगा। इस फ़ोन को जैसे ही आप ऑन करते हो ना, तो फ़ोन ऑन करने के बाद जो है वो आपको फ़ोन में लॉक बताता है। देखो मैंने यहाँ पे फ़ोन को ऑन किया है और फ़ोन ऑन होगा तो हमें जो है वो लॉक मांगेगा और उसका पासवर्ड मुझे नहीं पता है। तो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, पूरा सब कुछ एकदम सामने दिखा रहा हूँ और ये वीडियो में प्रैक्टिकल मैं आपको दिखाऊंगा इसका लॉक खोल के। देखो ये पूछ रहा है password require when phone restart, मतलब हमारा फ़ोन रीस्टार्ट हुआ है तो पासवर्ड मांग रहा है हमारा फ़ोन का, लेकिन मुझे तो पासवर्ड नहीं पता है। अब ये लॉक कैसे खुलेगा? तो आपको भी कभी ना कभी हुआ होगा और आप इस लॉक को भूल गए होंगे और आपका ये फ़ोन ऑन ही नहीं हो रहा है। तो ये पासवर्ड का लॉक कैसे खुलेगा भाई? अगर फ़ोन का पासवर्ड ऊपर में रहता तब तो हम उसे खोल देते, लेकिन यहाँ पे इसे कैसे खोले? अगर हम पासवर्ड फॉरगेट करते हैं तो भी ये पासवर्ड फॉरगेट नहीं होता है। अब हम क्या करें दोस्त? देखो अब बता रहा है फ़ोन लॉक्ड। तो देखो यार, आपको सिंपल से एक छोटा सा काम करना है, मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ जिसके कारण आपका फ़ोन जो है वो लॉक से अनलॉक्ड हो जाएगा। सबसे पहले तो इस फ़ोन को आपको करना है स्विच ऑफ, मतलब ये फ़ोन को आपको फिर से पावर ऑफ करना है। अब फ़ोन जैसे ही पावर ऑफ हो जाए आपको एक छोटा सा बस काम करना है। यहाँ पे ये जो पावर बटन देख रहे हो ना, ये ऑन करने वाला, फ़ोन को ऑन करने वाला बटन, इसको और यहाँ पे आवाज़ कम करने वाला वॉल्यूम डाउन बटन, दोनों को आपको एक साथ दबा के रखना है कुछ सेकंड के लिए। देखो हम यहाँ पे कुछ सेकंड्स के लिए इसे दबा के रखे हैं और जैसे ही ये स्क्रीन ऑन हुआ ना, आपको बटन को छोड़ देना है। बस आपको इतना करना है दोस्त। अब इसके बाद आपके फ़ोन पे ना ऑटोमेटिक एक नया फीचर खुलेगा, जो फीचर से आपका फ़ोन का जो लॉक लगा था ना वो लॉक खुल जाएगा। और वो फीचर के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना है। अभी देखो आता है जैसे स्क्रीन पे हम आपको दिखाते हैं, तो यार जल्दी से आजा, आ गया, देख लो यहाँ पे। अब इसे करना क्या है, आपको लैंग्वेज सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे एक ऑप्शन है फॉर्मेट डाटा का, तो इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक कोड है नाइन वन एट सेवन, तो नाइन वन एट सेवन, देखो यहाँ पे जो भी कोड था वही कोड मैंने डाला है। इसके बाद आपको इसे फॉर्मेट कर देना है, लेकिन एक बात का ध्यान रखना है, अगर आप इसे फॉर्मेट कर देते हो तो आपके फ़ोन से सारे डाटा डिलीट हो जाएंगे, जैसे कि आपका फ़ोन नंबर, फोटो, वीडियो सब कुछ डिलीट हो जाएगा और आपका फ़ोन जो है वो फिर से पावर ऑन होगा और ऑन होने के बाद आपका फ़ोन नए जैसा ऑन होगा। देखो मैं अपना फ़ोन को रीसेट नहीं करना चाहता हूँ, मुझे मेरा पासवर्ड पता है तो मैं पासवर्ड डाल करके अपने फ़ोन को ऑन करूंगा। अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो पासवर्ड लॉक तोड़ने के लिए ये ट्रिक काम किया जाता है। इस ट्रिक को इस्तेमाल तभी आप कर सकते हो जब आप पासवर्ड को भूल चुके हो। तो वीडियोस फिलहाल अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना।